नमस्कार, विदेश की खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंकिता और आइए अब खबरें देखते हैं विस्तार से। कोरोना का कहर पूरी दुनिया में जारी है। तमाम देश इससे बचने के लिए तरह तरह के नियम कायदे बना रहे हैं। इसी बीच जर्मनी में ऐसा नजारा देखने को मिला जहां कोरोना के मद्देनजर लगाई गई पाबंदियों के विरोध में प्रदर्शन करने के बाद प्रदर्शनकारियों ने शनिवार को संसद के अंदर घुसने का प्रयास किया, लेकिन पुलिस ने उन्हें रोका और बल प्रयोग करते हुए खदेड़ दिया। 1 सितंबर को 20 से 40 मीटर चौड़ा क्षुद्र ग्रह धरती के करीब से गुजरेगा। इसकी दूरी पृथ्वी से फिलहाल 1 लाख किलोमीटर आंकी गई है, यानी यह धरती और चांद के बीच में काफी करीब होगा, लेकिन इसके धरती से टकराने की संभावना ना के बराबर है। नासा के मुताबिक इस क्षुद्र ग्रह की सापेक्ष गति लगभग 8 किलोमीटर प्रति सेकंड है। अगले एक दशक तक पृथ्वी के पास से गुजरने वाले क्षुद्र ग्रहों में से यह सबसे पास से गुजरेगा। अमेरिका के विशेषज्ञों ने कहा कि अगर कोरोना की वैक्सीन बनती है तो केवल एक डोज से काम नहीं चलेगा, लोगों को 2 डोज की जरूरत पड़ेगी और यही सबसे बड़ी समस्या है। मौजूदा समय में ही टेस्टिंग किट, पीपीई किट और दूसरी जरूरी चीजों की कमी है। ऐसे में 2 बार वैक्सीनेशन का प्रोग्राम चलाना बड़ा काम है। टेनेसी के वैंडरबिल्ट यूनिवर्सिटी की health policy professor doctor Kelly Moore ने कहा कि यह मानव इतिहास का सबसे कठिन वैक्सीनेशन प्रोग्राम होगा। अमेरिका में शनिवार रात से लेकर रविवार तक 3 राज्यों में 11 लोगों को गोली मारी गई। इसमें 2 की जान चली गई। गोलीबारी की पहली घटना ओरेगन राज्य के पोर्टलैंड में हुई। यहां पर अश्वेत की मौत के बाद से प्रदर्शनकारियों का ट्रंप समर्थकों से आमना सामना होने के बाद दोनों गुटों में हिंसक झड़प हुई है। इसमें एक व्यक्ति की गोली लगने से मौत हो गई। मरने वाले ट्रंप समर्थक और राइट विंग का सदस्य बताया जा रहा है। शूटिंग की दूसरी घटनाएं मिसौरी और शिकागो में हुई, लेकिन उनका प्रदर्शन से कोई लेना देना नहीं है। डोमिनिका सरकार ने भारत का मोस्ट वांटेड आतंकी दाऊद इब्राहिम को लेकर बड़ा बयान दिया है। डोमिनिका सरकार ने कहा है कि अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम उनके देश का नागरिक नहीं है और ना ही कभी था। सरकार ने अपने बयान में कहा है कि दाऊद इब्राहिम कभी भी डोमिनिक का नागरिक नहीं रहा। दाऊद इन्वेस्टमेंट प्रोग्राम या किसी और तरीके से भी कॉमनवेल्थ ऑफ डोमिनिका का नागरिक नहीं रहा है। सरकार ने कहा है कि मीडिया या किसी भी व्यक्ति द्वारा फैलाई जा रही ऐसी खबरें सरासर झूठी हैं। पाकिस्तान में सच बोलने वालों को वहां की सेना और सरकार की तरफ से प्रताड़ित करना और गायब कर हत्या कर देना आम बात है। नया मामला एक महिला वकील का आया है। वकील को सेना की आलोचना करने पर किडनैप कर लिया गया। करीब 4 दिन प्रताड़ित करने के बाद हाथ पैर बांध और मुंह में कपड़ा ठूस उसे बेहोशी की हालत में एक खेत में फेंक दिया गया। इशरत नसरीन नाम की वकील ने हाल ही में पाकिस्तानी सेना की आलोचना की थी, उन्हें देश का दुश्मन तक कहा था।
इजराइल और यूएई के नए दोस्ताना रिश्ते रफ्तार पकड़ने लगे हैं। यूएई ने शनिवार को 48 साल पुराने उस कानून को पूरी तरह खत्म कर दिया जिसके तहत इजराइल को बॉयकॉट किया गया था। इसके लिए यूएई के प्रमुख शासक खलीफा बिन जायद अल नाहन ने बाकायदा आदेश जारी किया। इजराइल और अमेरिका के आला अफसरों का एक दल अबू धाबी पहुंचेगा। इनकी कई दौर की मीटिंग्स होंगी। माना जा रहा है कि इजराइल और यूएई के बीच अहम ट्रेड एग्रीमेंट हो सकते हैं। साउथ चाइना सी समेत दुनिया के कई हिस्सों में चीन के रुख को अमेरिका ने बेहद आक्रामक बताते हुए इसका मुकाबला करने की तैयारी पर जोर दिया है। अमेरिका के एनएसए रॉबर्ट ओब्रायन ने साफ कर दिया है कि सितंबर और अक्टूबर में अमेरिका, भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया के अफसर मुलाकात करके रणनीति तैयार करेंगे। ब्रायन ने कहा कि चीन का रवैया बेहद आक्रामक है और अमेरिका जानता है कि इससे कैसे निपटना है। जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे के इस्तीफे के बाद नए पीएम को लेकर कयास जारी है। इस रेस में देश की सत्तारूढ़ लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के पॉलिसी चीफ फूमिया किशिदा और पूर्व रक्षा मंत्री शिगेरू इशिबा के नाम सबसे आगे हैं। दोनों ही नेताओं ने शिंजो के पद छोड़ने के तुरंत बाद यह पद संभालने की अपनी इच्छा जाहिर कर रही दी थी। इसके साथ ही chief cabinet secretary Yoshihide Suga ने भी प्रधानमंत्री बनने की कोशिशें तेज कर दी है। चीन के शांक्सी प्रांत में एक रेस्टोरेंट के ढहने की घटना में मरने वालों की संख्या रविवार सुबह 29 हो गई। 35 लोग घायल हैं। पुलिस और रेस्क्यू टीम के मुताबिक मलबे में अब भी काफी लोग दबे हो सकते हैं। बीजिंग से एक स्पेशल टीम यहां पहुंची है। रेस्टोरेंट की बिल्डिंग ज्यादा पुरानी नहीं थी, लिहाजा यह कैसे गिरी इस बारे में कुछ कहना अभी मुश्किल है। जिस दौरान हादसा हुआ उस वक्त रेस्टोरेंट में कई लोग एक बर्थडे पार्टी के लिए मौजूद थे। इनमें कई बच्चे और महिलाएं भी शामिल थे। दुनिया में कोरोना वायरस के अब तक 2,53,22,300 मामले सामने आ चुके हैं। इनमें 1,76,40,078 मरीज ठीक हो चुके हैं, जबकि 8,48,989 लोगों की मौत हो चुकी है। अभी 68,33,223 मरीज ऐसे हैं जिनका इलाज चल रहा है। दुनिया में सबसे ज्यादा 16,021 मरीज अमेरिका के हैं जो वेंटिलेटर सपोर्ट पर है। भारत में ऐसे मरीजों की संख्या 9,000 के करीब है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिए EMSTV के साथ। नमस्कार।